हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं आज। तो देखिए लास्ट लेक्चर में हमने आपको थोड़ा सा हिंट दिया था, तो आज हम देखिए समझते हैं कि हम node किसको बोलने वाले हैं अपने इस सीरीज़ में, राइट। तो देखिए हमने क्या किया है कि यहाँ पर एक स्ट्रक्चर बनाया है जिसका टाइप हमने node रखा है। तो अब node एक डेटा टाइप की तरह काम करेगा जो कि एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है। अच्छा, ये सारी चीज़ें मैं आपको पहले ही स्ट्रक्चर पढ़ाते समय पढ़ा चुका हूँ, ये सिर्फ एक मैं रिवीजन के तौर पर बता रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो जैसे हमने यहाँ पर एक स्ट्रक्चर बनाया node, तो अब इस node को हम as a data type use कर सकते हैं और इन फ्यूचर हम इस node का यूज करके वेरिएबल को बना सकते हैं, राइट। तो इसके अंदर हमने एक डेटा नाम का वेरिएबल बना है इंटीजर टाइप का, तो हम इसमें इंट टाइप की, इंटीजर टाइप की वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने एक बनाया है पॉइंटर, लेकिन ख़ास बात यह है कि देखिए इस पॉइंटर का टाइप है node, राइट। तो ये हमने आप, आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि हम यहाँ पर पॉइंटर बना सकते हैं, लेकिन किसी भी स्ट्रक्चर के अंदर उसी टाइप का हम वेरिएबल नहीं बना सकते हैं, लेकिन हम पॉइंटर बना सकते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर एक पॉइंटर बना लिया है। तो जो ये अब नेक्स्ट पॉइंटर है, ये फ्यूचर में किसी भी node टाइप के वेरिएबल का एड्रेस स्टोर कर सकता है, ठीक है। सी लैंग्वेज में आपको बहुत अच्छी तरह से पता है कि पॉइंटर जिस टाइप के होते हैं उसी टाइप के वेरिएबल का एड्रेस स्टोर कर सकते हैं। तो जो ये नेक्स्ट पॉइंटर है, क्योंकि इसका टाइप node है, तो वो फ्यूचर में किसी भी node टाइप के वेरिएबल का एड्रेस स्टोर कर सकता है, ठीक है। फिर ये है हमारा मेन फंक्शन। अच्छा, मेन फंक्शन के अंदर जो ये यहाँ पर लिखा गया है कुछ कोडिंग पैरेंथेसिस के अंदर, तो इसको आप ज़्यादा इंटरप्रेट मत करना, क्योंकि मैं ये वी एस कोड में कोडिंग कर रहा हूँ, थोड़ा सा एडवांस आईडी है, इसलिए यहाँ पर ये कमांड लाइन आर्ग्यूमेंट्स के लिए यहाँ पर ये चीज़ें आ रही हैं, तो जिसको आप इग्नोर कर दीजिए। फिर हमने क्या किया, हमने एक वेरिएबल बनाया, लेकिन वो वेरिएबल हमने डायनामिकली बनाया है मैलाक का यूज करके। तो अब मैलाक भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, तो मैलाक का जब भी हम यूज करते हैं तो उसमें हम उस डेटा टाइप का साइज पास करते हैं जिस टाइप का हमें वेरिएबल बनाना होता है। तो हमने यहाँ पर स्ट्रक्ट node टाइप का हमें वेरिएबल बनाना है, तो हमने स्ट्रक्ट node यहाँ पर पास कर दिया है, तो node टाइप का एक वेरिएबल बन जाएगा। और जैसे वो वेरिएबल बन जाएगा तो मैलाक क्या करेगा, उस वेरिएबल का एड्रेस रिटर्न करेगा, और उस एड्रेस को हमें किसी भी node टाइप के पॉइंटर वेरिएबल में हम स्टोर कर सकते हैं। इसीलिए हमने यहाँ पर बनाया है एक पी पॉइंटर है और उसका टाइप है node, है ना, उसी टाइप का हमने पॉइंटर बनाया है। अच्छा, अब हमें ये भी अच्छी तरह से पता है कि जो मैलाक फंक्शन होता है वो एक वाइड टाइप का एड्रेस रिटर्न करता है, लेकिन हमें एड्रेस चाहिए किस टाइप का, node टाइप का, इसलिए हमने उसको node टाइप के एड्रेस में टाइप कास्ट कर लिया है।
है ना। अगर हमें पॉइंटर चाहिए हो, एड्रेस चाहिए होता इंटीजर टाइप का, तो हम लिखते थे इंट स्टार या फ्लोट स्टार या डबल स्टार। लेकिन यहाँ पर हमें किस टाइप का एड्रेस चाहिए, node टाइप का एड्रेस चाहिए, इसलिए हमने उसे node टाइप के एड्रेस में टाइप कास्ट कर लिया है, है ना। अब क्योंकि p क्या है, एक पॉइंटर है जिसका जिसमें एड्रेस है उस वेरिएबल का जो मैलाक ने क्रिएट किया है। तो मेमोरी के माध्यम से देखिए, आप समझिए, अगर मैं आपको समझाऊं तो ये हमारा मान लीजिए कि एक p pointer है, ये हमारा है p pointer है ये हमारा, और p pointer क्या कर रहा है, ये p pointer इस वेरिएबल को पॉइंट कर रहा है जो मैलाक के द्वारा बनाया गया है। और मैलाक ने जो एड्रेस रिटर्न किया, मान लीजिए इस वेरिएबल का एड्रेस है 1000, तो ये 1000 कहाँ पर चला जाएगा, इस p में चला जाएगा। अब क्योंकि देखिए ये वेरिएबल हमने कैसे बनाया है, मैलाक की सहायता से बनाया है, तो इस वेरिएबल का कोई नाम नहीं होगा, लेकिन इस वेरिएबल का एड्रेस होगा, और इसीलिए तो हम उस वेरिएबल के एड्रेस को इस p में स्टोर कर रहे हैं, ताकि इस वेरिएबल के अंदर जो भी मेंबर वेरिएबल हैं, चाहे वो डेटा हो या नेक्स्ट हो, हम उनको एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि इस वेरिएबल का एड्रेस हमारे पास p में है। तो अगर हमें p का यूज करके डेटा को एक्सेस करना हो तो हम क्या लिखेंगे, p arrow data लिखेंगे, इस तरह से, है ना। अगर हमें नेक्स्ट को एक्सेस करना है तो मैं लिखूंगा p arrow next, इस तरह से। ये सारी चीज़ें अगर आपने data structure की सीरीज़ देखी है तो मैं आपको बता चुका हूँ। ये मैं सिर्फ एक रिवीजन दे रहा हूँ ताकि मैं स्टार्ट करूँ तो आपको समझ में पूरा अच्छी तरह से आए। और इनफैक्ट मैं आपको ये सजेशन सजेस्ट करता हूँ यार कि अगर आपने पूरा वीडियो नहीं देखा है तो जो भी data structure की सीरीज़ हमने अपलोड की है वीडियोज़, उसको आप शुरू से लेके लास्ट तक देखेंगे, तभी आपको समझ में आएगा। मैं गारंटी देता हूँ कि आपको डेटा स्ट्रक्चर सी में किस तरह से इम्प्लीमेंट करते हैं वो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, ठीक है। तो अब हमें अगर डेटा में कुछ वैल्यू रखनी है तो मैं लिखूंगा पी एरो डेटा, है ना। अच्छा देखिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ पी एरो, तो देखिए ये यहाँ पर हमें दो चीज़ें सजेस्ट हो रही हैं, तो ये थोड़ा हमें फ़ायदा होता है जब हम कोई एडवांस आईडी यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर देखिए जैसे हमने लिखा पी एरो, ये हमें सजेस्ट भी कर रहा है कि हम डेटा को एक्सेस कर सकते हैं और नेक्स्ट को भी एक्सेस कर सकते हैं, है ना। तो हमने पी एरो डेटा रख के उसमें क्या रख दिया, फाइव रख दिया है। और क्योंकि जो ये नेक्स्ट पॉइंटर है इसमें कुछ गार्बेज वैल्यू होगी और है ना, तो वो किसी ना किसी मेमोरी लोकेशन को क्या कर रहा है, पॉइंट कर रहा है, क्योंकि गार्बेज वैल्यू भी तो एड्रेस हो सकता है ना हमारे मेमोरी ब्लॉक का, कहीं भी होगा वो, लेकिन एड्रेस हो सकता है। तो वो उस मेमोरी ब्लॉक को हमारा नेक्स्ट पॉइंटर पॉइंट कर रहा है जिसको हमने अभी तक रिजर्व नहीं किया है, तो उसे हम बोलते हैं डैंगलिंग पॉइंटर। ऐसा पॉइंटर जो किसी अननोन लोकेशन को पॉइंट करता है उसको हम बोलते हैं डैंगलिंग पॉइंटर। और हम ये नहीं चाहते कि जो हमारा पॉइंटर है वो एक डैंगलिंग पॉइंटर बने, इसलिए हमने इसमें क्या कर दिया है, नल असाइन कर दिया है, है ना। सी लैंग्वेज में नल आपको पता है क्या होता है।
और फिर अगर जो हमने वैल्यू डेटा में रखी है मेंबर वेरिएबल में, अगर उसे हमें प्रिंट करना है तो हमने लगाया परसेंट डी और पी एरो डेटा करके हम उसको एक्सेस कर सकते हैं, है ना। और अगर इस प्रोग्राम को मैं कंपाइल करूं तो मैं इस तरह से कंपाइल कर रहा हूं। हालांकि अगर आप दूसरा आईडी में कोड कर रहे होंगे तो आपको वहां पर जस्ट वो बटन क्लिक करनी है। तो हमने ये कंपाइल कर दिया है इसको, और मैं इसको ए डॉट ई एक्स करके एग्जीक्यूट कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पर फाइव हमारा प्रिंट हो गया है, ठीक है। तो अगले लेक्चर से हम स्टार्ट करेंगे कि सिंगली लिंक्ड लिस्ट क्या होता है और उसको हम किस तरह से इम्प्लीमेंट करते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों आपको अपने अगले लेक्चर में, ठीक है। So thank you so much.